अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं चिकन की ग्रेवी जिसका नाम है चिकन भूना। बहुत ही बढ़िया झटपट घर पर आसानी से बनती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, तकरीबन ये है 800 साढ़े आठ सौ ग्राम तक की चिकन है, साबुत चिकन है, चर्बी निकाली है मैंने, दो तीन पानी से धोकर नताने रख दिया था छन्नी के ऊपर साइड पर। अब इसमें डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच नमक, आधा छोटे चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक पूरा नींबू जो है उसे निचोड़ कर डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स करके इसे साइड पर रख दीजिए, सो that जब तक हम आगे की प्रिपरेशन कर रहे हैं ये मैरिनेट होता रहेगा। एक कढ़ाई के अंदर सरसों का तेल डाल दीजिए। सरसों के तेल से बनाइएगा तो बहुत ही मज़ेदार बनती है ये रेसिपी। अब फास्ट आंच पर चूल्हा चालू कर दीजिए और इसे धुएंदार गर्म हो जाने दीजिए। जब अच्छा गर्म हो जाए सरसों का तेल तो इसको चूल्हे को कर दीजिए बंद और इसे रूम टेम्परेचर पे आने दीजिए। मैंने कर दिया चूल्हे को बंद और अब मैं आपको गर्म मसाले तब तक बता देती हूँ। ये है चार पांच सूखी लाल मिर्चियाँ, बराबर में है आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्च, ये है एक डंडी दालचीनी की, छः सात लौंग, एक छोटा चाय का चम्मच साबुत जीरा जिसे सफ़ेद जीरा भी लोग कहते हैं, एक छोटी सी डांडी जो आप देख सकते हैं ये थी जावित्री की, और दो हरी इलायची आप देख सकते हैं, और दो तेज पत्ता। अब इसे मैं साइड पर रख देती हूँ ये सारे गरम मसाले को। अब चूल्हा फास्ट आंच पर फिर से कढ़ाई का चालू कर दीजिए और नॉर्मल गर्म हो जाने दीजिए तेल को, जैसे नॉर्मली करते हैं। जब हल्का गर्म हो जाए तो ये सारे गरम मसाले डाल दीजिए और इसमें तड़तड़ा जाने दीजिए। जब आवाज़ें आने लगे और अच्छे से आप देखें आवाज़ें आ रही हैं तो अच्छा तड़तड़ा गया, इसका मतलब ये जो हमारे गरम मसाले, यहाँ पर मैं प्याज, पांच प्याज है इसे छुंदा मैंने करके रखा है, ये डाल देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोल के ये डाल दीजिए और इसे मीडियम आंच कर दीजिए चूल्हे को और बार बार चलाते हुए इसे तकरीबन बारह तेरह मिनट तक फ्राई कर लीजिए। हमें लाइट गोल्डन ब्राउन करना है तो तकरीबन मीडियम आंच पर करेंगे तो तकरीबन बारह तेरह मिनट होंगे, फास्ट आंच पर करेंगे तो थोड़ी जल्दी हो जाएगी। चलिए बारह तेरह मिनट हो चुकी है और प्याज बहुत अच्छे से भून चुकी है और लाल भी होने लगी है। तो यहाँ पर मैं एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ और इसे भी बार बार चलाते हुए मीडियम आंच पर भून लीजिए। इसमें ये वाली रेसिपी का मतलब ही ये है कि भुनाई ज़्यादा करनी है। इसका जब अदरक लहसुन का पेस्ट भून जाए तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ दो टमाटरों को, मैंने छील निकाल कर बारीक काट कर डाला है। लाल टमाटर लीजिएगा और बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए और इसे भी दो तीन मिनट तक मीडियम आंच पर बार बार चलाते हुए पका लीजिए। अच्छा, टमाटर आप चाहें तो कद्दूकस करके डाल सकते हैं, पीस के डाल सकते हैं या काट कर डाल सकते हैं। चलिए दो मिनट हो चुके हैं, टमाटर अच्छे भुना गए हैं तो यहाँ पर चिकन डाल दीजिए। अच्छा, चिकन इस तरीके से डालिएगा कि सिर्फ उठा उठा के चिकन के पीसेस को डालिएगा, जो भी ग्रेवी नीचे हो, मसाला टाइप नीचे रह गया हो वो मत डालिएगा। पानी जो हम कहते हैं वो रहने दीजिएगा, वो मत डालिएगा। और इसे भी बार बार चलाते रहिए चिकन को और मीडियम आंच पर तकरीबन 9-10 मिनट तक पकने दीजिए। तो बार बार चलाते रहिएगा कि हम भुनाई कर रहे हैं। भूनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्यों? क्योंकि ये bhuna chicken है। तो आप देखिए पहले मैंने प्याज डाला भुना, टमाटर डाला भुना, फिर अभी चिकन डाल रही हूँ तो 10 मिनट भून रही हूँ। तो इसका मतलब ही है कि भून भून के ये इतना डिलीशियस हो जाएगा कि इतना टेस्टी होगा कि आपको बढ़िया मज़ा आएगा पराठे के साथ खाने के लिए। तो चलिए 10 मिनट हो चुके हैं भून के। अच्छा, अगर आपको ऐसा लगे कि भूनने में पानी डालने की ज़रूरत है और नीचे बहुत ज़्यादा चिटक रहा है तो थोड़ा बहुत हल्का पानी डाल दीजिएगा, बट आपने देखा मुझे बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं लगी। चलिए 10 मिनट हो चुके हैं। चलिए चिकन भून चुकी है। अब इसमें डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चाय का चम्मच नमक या स्वाद अनुसार डाल दीजिएगा, चार छोटी चाय के चम्मच धनिया पाउडर, दो छोटी चाय के चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। वैसे मेरा लेस स्पाइसी, आपका ज़्यादा स्पाइसी हो तो कम डालिएगा। वन फोर्थ छोटे चाय का चम्मच भरकर जीरा पाउडर। अब इसे बार एक बार चला लीजिए। चूल्हे को मैंने मीडियम पर ही रखा है और इसे एक बार मिक्स कर लीजिए अच्छे से। जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें मैं डाल देती हूँ नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे रखी हुई दही है, ना ही खट्टी है ना ही मीठी है, नॉर्मल जो बाज़ार की, मैंने बाज़ार के लिए, आप घर की भी डाल सकते हैं। ये तकरीबन 200 ग्राम दही है, इसे फेंट कर डाल दीजिए। चूल्हा फास्ट या मीडियम आंच कर दीजिए। मैं ये जो सारी चीज़ें हैं मीडियम आंच पर ही कर रही हूँ। मैंने मीडियम पर रखा और इसे बार बार चलाते हुए एक दो मिनट तक भून लीजिए। तो ये जो दही है वो अच्छे से भुना जाएगी ना एक दो मिनट के अंदर। चलिए दो तीन मिनट हो चुकी है, तेल छूट चुका है। तो अब यहाँ मैं डाल देती हूँ आधा कप पानी। इसे डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। चूल्हा मीडियम पर ही था, अच्छा उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके इसे ढक कर तकरीबन बारह तेरह मिनट तक पकने दीजिए दम पर। अब तकरीबन हम इसे चिकन पकने भी तो चाहिए ना, तो मेरी छोटी चिकन है तो तकरीबन बारह तेरह मिनट में पक जाएगी। अगर आपकी बड़ी हो तो आप पंद्रह सोलह मिनट लीजिएगा। अच्छा, बीच में है ना पानी वैसे कम है आप देख सकते हो, तो बीच में आप तीन चार बार उसे चला लीजिएगा अगर आपकी नॉन स्टिक ना हो तो। चलिए तकरीबन बारह तेरह मिनट हो चुकी है, मैं एक बार चला लेती हूँ। हल्का अगर चिटक भी गया है इस समय, आप तीन चार बार चलाने के बावजूद भी हल्का सा इसे इस तरीके से फिर से स्क्रैप कर लीजिएगा और ये मिक्स कर लीजिए। अब यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक छोटा चाय का चम्मच सूखी कसूरी मेथी, ड्राई लीव्स। अच्छा, अब यहाँ और डाल दीजिए आधा या पौना छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर, खूब सारी बारीक कटी हुई कोथमीर डाल दीजिए, इसे मिक्स कर लीजिए और इसे मिक्स करने के बाद फिर से ढककर दो तीन मिनट तक दम पर पकने दीजिए स्लो आंच पर, सो that ये जो हमने डाला है इसका भी एक फ्लेवर इसके अंदर आएगा ना। चलिए दो तीन मिनट हो चुकी है, चूल्हा मैंने कर दिया था बंद। फिर से अभी गरम के लिए गरम करनी थी, थोड़ी देर के बाद मैंने चूल्हा फिर से चालू किया है कि थोड़ी गरम हो जाए। थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए। मैंने तीन चार साबुत हरी मिर्चियाँ डाली हैं स्लिट मारकर, तो उसका भी फ्लेवर आएगा। और गर्म हो गया तो मैं इसे गर्मा गर्म प्याले में निकालती हूँ और सर्व करती हूँ। तो ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा चिकन भुना। बहुत ही बढ़िया झटपट घर पर बनता है और बहुत ही डिलीशियस बनता है और dhaba style एकदम बनता है।
ज़रूर बनाइएगा। इसे आप रोटी, पराठा, फुल्का, बटर नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की रेसिपी लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। मैंने सरसों का तेल डाला है, आप नॉर्मल तेल भी डाल सकते हैं। तो उसमें आप नॉर्मल तेल डाल के थोड़ा गर्म करने के बाद डायरेक्ट गरम मसाले डाल दीजिएगा। अच्छा, हरी मिर्चियाँ, लाल मिर्चियाँ अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। सूखी लाल मिर्च भी अपने स्वाद अनुसार, यानी कि स्पाइस अपने स्वाद अनुसार डालिएगा इस रेसिपी में। इसी तरीके से मैंने बहुत सारी चिकन ग्रेवीज बनाई है, उस सारे के लिंक्स यानी कि प्लेलिस्ट का लिंक ही डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। मैंने साढ़े आठ सौ ग्राम चिकन लिया, आप एक किलो तक की चिकन ले सकते हैं। तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगी तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। और अगर आप बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा आपके कमेंट्स, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।